नमस्कार, darsh news में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। देखिए, बिहार का दरभंगा जिला सुबह सुबह हाई प्रोफाइल हत्याकांड के बाद से पूरी तरह दहल उठा है। जी हां, वीआईपी सुप्रीमो Mukesh Sahani के पिता जीतन सहनी की हत्या के बाद से पूरे दरभंगा जिले में जो हलचल है वो मची हुई है। ऐसे में आपको बता दें कि बिहार की सियासत में भी गजब की खलबली सुबह से ही देखने के लिए मिल रही है। सत्ता पक्ष हो या फिर विपक्ष हो, तमाम राजनीतिक पार्टियों के नेताओं की ओर से एक के बाद एक प्रतिक्रियाएं सामने आ रही है। बात अगर करें सत्ता पक्ष की, तो सत्ता पक्ष की ओर से लगातार इस मामले में जांच के बाद दोषियों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई करने का आश्वासन दिया जा रहा है, दावा किया जा रहा है। तो वहीं दूसरी ओर अगर बात करें विपक्ष की, तो विपक्ष एक तरफ जहां कार्रवाई की मांग कर रही है दोषियों पर, तो इसके साथ ही साथ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से इस्तीफे की मांग भी की जा रही है। साफ तौर पर देखा जा रहा है कि सत्ता पक्ष पर विपक्ष पूरी तरह से हमलावर हो गई है, लगातार कटाक्ष किए जा रहे हैं। इसके साथ ही कानून का राज बिहार में खत्म होने की बात की जा रही है। सुबह से हमने आपके साथ कई सारे नेताओं की प्रतिक्रियाएं साझा की है। इस बीच आपको बता दें कि प्रदेश के मुखिया नीतीश कुमार की भी प्रतिक्रिया सामने आ गई है। जी आपको बता दें कि जीतन सहनी की मौत पर, जीतन सहनी की हत्या पर साफ तौर पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गहरी संवेदना प्रकट की है। इसके साथ ही उन्होंने बड़ा एक्शन भी ले लिया है। जी हां, साफ तौर पर आपको बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने DGP RS Bhatti को आदेश दे दिया है इस पूरे मामले की गहन रूप से जांच करने की और इसके साथ ही दोषियों पर कठोर से कठोर कार्रवाई करने की। इसके साथ ही खबर यह भी है कि इस मामले की जानकारी होने के बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने वीआईपी सुप्रीमो Mukesh Sahani को फोन लगाया और उनसे बातचीत भी की है। तो ये बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां लगातार जिस तरह से सुबह से आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी था, तो इस बीच खुद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का रिएक्शन सामने आ गया है, उनकी प्रतिक्रिया सामने आ गई है, जिसमें साफ तौर पर देखा जा सकता है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने Mukesh Sahani के पिता जीतन सहनी की असामयिक निधन पर गहरी शोक संवेदना व्यक्त की। मुख्यमंत्री ने साफ तौर पर कहा है कि जीतन सहनी की हत्या अत्यंत दुखद घटना है। इसके साथ ही साथ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने DGP RS Bhatti को मामले की जांच कर दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है। इसके साथ ही इस मामले की, इस घटना की जैसे ही जानकारी हुई तो उन्होंने Mukesh Sahani से फोन पर बातचीत की और उन्हें सांत्वना भी दिया है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दिवंगत आत्मा की चिर शांति तथा उनके परिजनों को दुख की इस घड़ी में धैर्य धारण करने की शक्ति प्रदान करने की ईश्वर से प्रार्थना की है। तो साफ तौर पर देखा जा सकता है कि अब खुद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस हाई प्रोफाइल हत्याकांड को लेकर के अपना रिएक्शन दे दिया है और सिर्फ प्रतिक्रिया ही नहीं, उन्होंने साफ तौर पर जो डीजीपी हैं उन्हें आदेश दे दिया है, सख्त से सख्त आदेश दिया है कि इस मामले की गहन रूप से जांच पड़ताल की जाए और दोषियों को पकड़ा जाए। इसके साथ ही दोषियों पर कठोर से कठोर कार्रवाई भी की जाए। आपको बता दें कि इस पूरे मामले के लिए एसआईटी का गठन हो चुका है और इसके साथ ही अब एसआईटी की टीम इस मामले में क्या कुछ खुलासा करती है यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।